हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स लिमिटेड के बारे में। आज टाटा मोटर्स के तरफ से एक बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है, तो चलिए न्यूज़ के बारे में डिटेल्स में जानेंगे और बेसिक चीज़ें हम जानेंगे टाटा मोटर्स के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार की और भी वीडियोज़ के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और video को सिर्फ एक लाइक कर दीजिए। मैं आपका भाई आपके लिए ऐसे video लाते रहूँगा। दोस्तों आज है 11 अगस्त 2021 और आज टाटा मोटर्स का शेयर प्राइस दो सौ पंचानवे रुपये तीस पैसे पे ओपन हुआ था। उसके बाद थोड़ा सा डाउन ट्रेंड पे चले गया था और दो सौ छियासी रुपये पैंतालीस पैसे तक का लो बनाते हुए हाई बनाया था। यहाँ पे दो सौ संतानवे रुपये अस्सी पैसे अस्सी पैसे का फाइनली दो सौ पंचानवे रुपये सत्तर पैसे पे क्लोजिंग हुई थी और जीरो दशमलव पाँच एक परसेंट का हमें मामूली सा बढ़त आज देखने को मिला था। दोस्तों चलिए अब न्यूज़ के बारे में जानते हैं, लेकिन उससे पहले इनके पिछले कुछ पास्ट जो रिटर्न है उसको देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये स्टॉक एक अच्छा तेजी हुआ था और तीन सौ साठ रुपये का हाई बनाने के बाद लगातार इसमें गिरावट हुई और पिछले छः महीने से इस स्टॉक ने कहीं भी कोई रिटर्न नहीं दिया है और यहाँ पे हमें दोस्तों यहाँ पे 10 परसेंट का निगेटिव रिटर्न देखने को मिल रहा है पिछले सिक्स मंथ में। दोस्तों कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा है और अब ये अच्छा काम कर रही है, लगातार अच्छा न्यूज़ हमें मिलते जा रहा है। और दोस्तों कंपनी जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में लगातार बहुत अच्छा काम कर रही है और इलेक्ट्रिक व्हीकल में सबसे आगे है। तो ये एक अच्छी चीज़ें है। लेकिन इसी बीच हमारा ये देखिए न्यूज़ निकल कर आया है, टाटा मोटर्स ने आज लॉन्च किया है, यहाँ पे X T A variant launch किया है हैरियर का और टाटा सफारी का, तो और जिसकी प्राइस है उन्नीस दशमलव एक चार लाख है। तो यहाँ पे हमें दोस्तों एक बड़ा अच्छा चीज़ें देखने को मिल रही है। कंपनी लगातार कुछ ना कुछ लेकर आ रही है, कुछ ना कुछ लॉन्च कर रही है। तो डेफिनेटली कंपनी का जो गोल है, कंपनी को जो डेट फ्री करना है अगले दो सालों में, तो लगातार कंपनी लगा हुई है और उस पर काम भी कर रही है। तो चलिए और भी आपको डिटेल्स में बताते हैं इस न्यूज़ के बारे में। हमारे साथ बने रहिए और video को लाइक कर दीजिए।
भारत के प्रमुख ऑटोमोटिव ब्रांडों में से एक टाटा मोटर्स ने अपनी प्रमुख एसयूवीएस हैरियर और सफारी के एक्सटीए वेरिएंट लॉन्च किए हैं। यह नए वेरिएंट छह स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन और पैनोरामिक सनरूफ के साथ आएँगे और हैरियर एक्सटीए के लिए उन्नीस दशमलव एक चार लाख रुपए, हैरियर एक्सटीए डार्क के लिए उन्नीस दशमलव तीन चार लाख रुपए और सफारी एक्सटीए जोड़ के लिए बीस दशमलव शून्य आठ लाख रुपए की कीमत होगी। हैरियर और सफारी इकतालीस दशमलव दो प्रतिशत बाजार हिस्सेदारी, वित्त वर्ष बाईस की पहली तिमाही के अनुसार, के साथ उच्च एसयूवी सेगमेंट में सामूहिक रूप से अग्रणी हैं और एक्सटीए वेरिएंट इस तेजी से बढ़ते सेगमेंट में पोर्टफोलियो को मजबूत करते हुए पूरी पेशकश में और अधिक गतिशीलता जोड़ देगा।
इन नए वेरिएंट को पेश करने पर टिप्पणी करते हुए Vivek Srivatsa, head marketing, passenger vehicle business unit, Tata Motors ने कहा, हम हैरियर और सफारी को मिली प्रतिक्रिया से खुश हैं। हमारे ग्राहकों के प्यार ने हमें हाई एसयूवी सेगमेंट में पोल हासिल करने में मदद की है। अपने ग्राहकों की आवश्यकता को सर्वोच्च प्राथमिकता के रूप में रखते हुए और नए उत्पादों और विशेषताओं के साथ अपने पोर्टफोलियो को लगातार अपडेट करने के हमारे नए फॉरएवर दर्शन के।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दी है। अगर video आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ video लाइक करना यार, आपका भाई आपके लिए ऐसी video लाते रहेगा। चलिए मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.